अई आज याज ऊंधना बैसिक पिताया कि साइंटिफिक लॉग कि क्या होता-पासrest आन क्या मैथर्थद भुषिपन यह इंग्वाइडjem कोन?" यह जामने इसका पहला हमारे पास आपछु जैसर आब भी observation जो कि हमारे पास बोगत ही ऐसी चीज़ होती है observation five सेंसे हमारे पास कौन सी होती है वो हमारे पास होती है touch vision जिसको हम क्या सकते है tatch vision taste हम क्या सकते है hearing टाउच vision taste hearing smell यह सारी चीज़े जो है इन से हम observation बनाते हैं उसके बाद हमारे दुसरी चीज थी hypothesis इस एक स्टेटमेंट होती है बहुत से दो तरीके होते हैं एक होती है डूसरा होता है इंडेक्टिव रावा कुछ होते हैं जो के हम कर सकते हैं तो वह हमारे पास था था पर था imagination imagination थी हमारे पास दूसरा हमारे पास था religious और philosophical ideas हमारे पास थी एस्थार्टिक preferences aesthetic preferences हमारे पास तीसरी चीज थी हमारे पास comparison के आरना लोगी और हमारे पास लाज जो चीज थी वो था finding one thing while looking for other for other तो कि हमारे पास चीज थी उसके बाद हमने अगली जो मेरे पास थी वो थी हमारे पास theory theory क्या होती है यह हमारे पास basically वही hypothesis होती है testified hypothesis जो कि कुछ evidence इसके इसके इसको जो होता है वह स्टॉंग होती है यह उससे इसके राव इसकी टाइप होती है इसको कहते है प्रोड़क्टिव प्रोड़क्टिव क्या होती है जो इसके पास हमापस बन जाता है सांटिफिक लॉव तो बन जाता है लो हमारे पास किया होता है इसके इसके इंदर मापस दो दो एक्जेमपल्स हैं मेंडल्स लॉव मेंडल्स लॉव इंधरिटन्स और हार्डी वीन बर्ग वीन बर्ग तो यह हमारा पास हमारा पॉरकवर प्रोड़क्टिव यांपर हो जाता है कंप्लिट आई होब आपको समझा गई होगी अगर आपको इसमें कॉमेंट सक्शन में पूर सकते हैं हम इन्शाला इसका जवाब दरूर देंगे अब हमारी मुराकाल होती है नेक्स्ट लक्चर में अलहाफ़ज